टाइम 24 न्यूज, जज्बा सच दिखाने का।
बड़ी खबर आपको कोरोना वायरस को लेकर बता रहे हैं स्वास्थ्य विभाग ने।
नमस्कार, आदाब, सलाम अलैकुम। मैं हूँ साजिद सैफ़ी। दोस्तों, जैसे कि सभी जानते हैं, कोरोना जो वायरस है वो बेहद ख़तरनाक है और उसको लेकर कई तरह की भ्रम की स्थिति भी लोगों में बनी हुई है। दिल्ली एनसीआर के नज़दीक वाला जनपद बुलंदशहर और बुलंदशहर का एक कस्बा है सिकंदराबाद, जिसको लेकर एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है और ऐसा दावा किया जा रहा है कि वो वीडियो आज का है। एक निजी न्यूज़ चैनल पर वो वीडियो चल रहा है। दावा ये किया जा रहा है कि सिकंदराबाद में कोरोना के कुछ पॉजिटिव मरीज़ पाए गए हैं। हम आपको सबसे पहले ये वीडियो दिखाएंगे। आप देख सकते हैं कि ये वो निजी चैनल का वीडियो है जिसे लगातार लोग सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। अपने अपने तरीके से लोगों ने अपने मैसेजेस इसके साथ सेट किए हैं, लगाए हैं और सोशल मीडिया पर लोग लगातार उन मैसेजेस को आगे बढ़ा रहे हैं। अब तक की अगर बात करें तो कई दर्जन लोगों की कॉल मुझ तक आ चुकी है। मेरे अपने मिलने वाले लोग, मेरे अपने रिश्तेदार, और चूँकि मैं पत्रकारिता पेशे से जुड़ा हूँ तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस वीडियो का सच जानना चाहते हैं। हमारा मकसद भी है कि हम आपको इस वीडियो का सच बना बताएं, चूँकि जितना ख़तरनाक कोरोना वायरस है उससे ज़्यादा ख़तरनाक अफवाह और गलत तरह के मैसेज हो सकते हैं। कल इन अफवाहों की वजह से डर बढ़ सकता है। ज़िला प्रशासन लोगों को जागरूक कर रहा है, कोरोना वायरस के बारे में बताया जा रहा है, लोगों से अपील की जा रही है कि घर में रहें। हम भी अपील करेंगे आपसे कि आप घर में ही रहें, लेकिन जिस तरह से सोशल मीडिया पे मैसेजेस वायरल किए जा रहे हैं और उनमें दावा किया जा रहा है कि सिकंदराबाद में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मरीज़ पाए गए हैं, तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि ऐसा कोई भी पेशेंट नहीं है जो सिकंदराबाद में पाया गया हो या फिर कोई भी सस्पेक्ट मरीज़ पेशेंट भी स्वास्थ्य विभाग बुलंदशहर का सिकंदराबाद से नहीं लेकर गया है। यहाँ ये भी समझना ज़रूरी है कि 3 मार्च जब कोरोना वायरस का प्रकोप भारत में पैर पसार रहा था तो उस दौरान बुलंदशहर में भी एक ऐसा परिवार बताया गया था जो एक इटालियन परिवार के संपर्क में इस परिवार का एक बेटा पहुंचा था। न्यूज़ चैनल्स पर खबर ब्रेक हुई थी। ये जांच के लिए इस परिवार के 4 सदस्यों को मेडिकल टीम ने जो आइसोलेशन वार्ड है उनमें रखा और इनकी कोरोना की जांच कराई गई थी। जांच रिपोर्ट में नेगेटिव कोरोना आया था। अभी तक बुलंदशहर की अगर बात करें तो बुलंदशहर में कोरोना का एक भी पॉजिटिव मरीज नहीं है, लेकिन जिस तरह से अफवाह सोशल मीडिया पर फैल रही है तो उससे लोग ना सिर्फ परेशान हैं बल्कि बिना किसी जांच पड़ताल के उन मैसेज को, उन मैसेजेस को आगे भेज दे रहे हैं, उन संदेशों को आगे भेज दे रहे हैं। तो हम आपसे ये अपील करते हैं कि ऐसा कोई भी मैसेज जिसका कोई तथ्य आपके पास ना हो। यहाँ मैं एक और बात पर रोशनी डालना चाहूँगा कि ज़िला प्रशासन की ओर से अगर बुलंदशहर की बात करें तो बुलंदशहर ज़िला अधिकारी रविंद्र कुमार जी की ओर से ऐसे अफवाह फैलाने वाले लोगों के खिलाफ स्पष्ट एफआईआर के आदेश जारी किए गए हैं और कई एफआईआर भी दर्ज हुई हैं। इसमें जो मुनाफेखोर ऐसे वक्त में गलत तरीके से, गलत ढंग से मुनाफा कमाना चाहते हैं, जो लोग कालाबाजारी करना चाहते हैं, चूँकि खाद्य सामग्री की ज़रूरत ऐसे वक्त में होती है, लोगों को खाद्य सामग्री चाहिए और जो लोग, जो व्यापारी हैं, जिनका व्यवसाय है, अगर वो इस दौरान कालाबाजारी करते हैं या अधिक मुनाफाखोरी करते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई के आदेश भी जिलाधिकारी की ओर से हैं। जिलाधिकारी ने एफआईआर भी दर्ज कराई है, उनके आदेश पर एफआईआर हुई है। अगर आप बिना किसी जांच पड़ताल के कोई भी संदेश जो कोरोना से जुड़ा हो या अन्य किसी भी तरह का, किसी भी प्रकार का वो मैसेज हो जिससे लोगों में भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है, लोग पैनिक हो सकते हैं, आप बिना किसी जांच के अगर ऐसा कोई वीडियो आगे भेजते हैं तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है। और हमारा आपके बीच आने का मकसद भी यही है कि आप ये जान सके कि इस तरह का कोई पेशेंट, कोई मरीज सिकंदराबाद छोड़िए, जनपद बुलंदशहर में नहीं है जो कोरोना पॉजिटिव हो। आप ऐसे अफवाहों से बचें। आप कोशिश करें कि अगर आपके पास इस तरह का कोई मैसेज आ रहा है तो आप पुलिस को जानकारी दें और किसी भी वीडियो, किसी भी संदेश को बिना जांच के आगे ना बढ़ाएं। जो जानकारी हम आपको अपने इस वीडियो में दे रहे हैं, हम आपसे अपील करते हैं कि इसे आगे बढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचा दें, ताकि आपके रिश्तेदार, हमारे रिश्तेदार और वो तमाम लोग जो लगातार कोरोना को लेकर डर की स्थिति में हैं, भ्रम की स्थिति में हैं, सावधानी बरतने के बजाय इससे डर जाएं, लोग परेशान हों। ऐसे लोगों को परेश-, ऐसे लोगों को परेशान होने से अगर बचाना है तो आपको ये वीडियो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आगे इसे सेंड कर दें। आपके पास जितने कॉन्टैक्ट्स आपके मोबाइल में हैं, जितने व्हाट्सएप ग्रुप आपके मोबाइल में हैं, तमाम ग्रुपों में ये वीडियो पहुंचाएं जिससे लोग जागरूक हो सकें, अवेयर हो सकें। जाते जाते आखिरी बार फिर मैं आपको बताऊंगा कि बुलंदशहर में अभी तक कोरोना का एक भी पेशेंट पॉजिटिव नहीं है। आप जिला प्रशासन की, आप सरकार की जो कोशिशें हैं, जो उम्मीदें हैं, उन पर खरे साबित हों, उन पर सफल उतरें। आप अपने घर में रहें, अपने परिवार के बीच रहें। आप अगर घर में रहेंगे तो आपके लिए जो कोरोना योद्धा सड़कों पर आपके लिए ड्यूटी कर रहे हैं, आपको खाद्य सामग्री पहुंचा रहे हैं, आपकी सड़कों पर सुरक्षा कर रहे हैं, आपके जो लोग घर से किसी तरह बाहर रह गए थे उन्हें गंतव्य तक पहुंचा रहे हैं, वो कोरोना कोरोना योद्धा तब अपनी इस जंग को जीतेंगे, तब अपनी इस लड़ाई को जीतेंगे जब आप प्रधानमंत्री के आग्रह पर 21 दिन तक अपने घर के अंदर ही मौजूद रहेंगे। मैं ये अपील करता हूं और मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप बिना जांच पड़ताल के कोई भी मैसेज आगे से फॉरवर्ड नहीं करेंगे और आप जिस तरह से हम ये जानकारी आपको दे रहे हैं, ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो समझ में आया हो तो आप TIME24NEWS को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को ध्यान से शेयर ज़रूर कर दें। नमस्कार।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।